रोहित ने टॉस जीता और भूल गए क्या करना है। मैच रेफरी और न्यूजीलैंड के कप्तान करते रहे इंतज़ार। पीछे खड़े सिराज हंस रहे थे, रोहित दिमाग पर ज़ोर डाल रहे थे। उमरान को क्यों नहीं खिलाया यार? रायपुर के स्टेडियम में बना अनोखा रिकॉर्ड, ब्लैक में विकेट टिकट, शमी सिराज का न्यूजीलैंड पर कहर। छत्तीसगढ़ के रायपुर स्टेडियम में जब मैच शुरू हुआ तो एक अनोखा रिकॉर्ड भारत ने बना दिया। ये इंडिया का पचासवां ऐसा स्टेडियम बन गया है जहां इंटरनेशनल मैच हुआ। और सोचिए यहां पहले मैच में क्या हुआ। Rohit Sharma ने टॉस जीता और भूल गए कि टीम मीटिंग में क्या करने का फैसला किया था। Rohit Sharma की भुलक्कड़ी के किस्से हम उनके साथी खिलाड़ियों से भी खूब सुन चुके हैं। विराट कोहली ने एक प्रोग्राम में बताया था कि Rohit Sharma कुछ भी भूल जाते हैं, पासपोर्ट तक भूल जाते हैं। इसका लाइव नजारा हमें रायपुर के शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम में देखने को मिला। टॉस हो गया, रोहित जीत भी गए, लेकिन माथे पर हाथ रखकर सोचते रहे कि करना क्या है। न्यूजीलैंड के कप्तान इंतजार कर रहे थे, हंस रहे थे। मैच रेफरी भी हैरान थे कि कोई चंद मिनटों पहले हुई बात को कैसे भूल सकता है। Rohit Sharma अभी भी सोच ही रहे थे और वो ये छुपा भी नहीं रहे थे कि भूल गए हैं, बस याद करने की कोशिश कर रहे थे। कोच राहुल द्रविड़ भी सर पकड़कर हंस रहे थे। पीछे खड़े सिराज और वॉशिंगटन सुंदर हंस रहे थे। मैदान पर बैठे पैंसठ हजार दर्शक हैरान थे कि कप्तान ने क्या बचपन में बादाम नहीं खाए हैं। दर्शक ये देखकर भी हैरान थे कि एक बार फिर उमरान मलिक को क्यों नहीं खिलाया गया, उनकी जगह शार्दुल ठाकुर को तरजीह दी गई। कल भारत के बॉलिंग कोच पारस ने कहा था, उमरान वर्ल्ड कप में हमारे ट्रम्प कार्ड हैं, गति मायने रखती है, लेकिन उस गति को फिर से नहीं खिलाया गया। यह कैसा तुरुप का इक्का है जो सिर्फ पानी पिलाने के काम आ रहा है। क्या वर्ल्ड कप के प्रोग्राम का शार्दुल ठाकुर भी हिस्सा है? अगर हाँ तब तो ठीक है, वरना उमरान को तैयारी का मौका तो देना होगा। लेकिन फिलहाल तो रायपुर के शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम में शार्दुल ठाकुर को मौका मिला है। यह भारत का पचासवां ऐसा स्टेडियम है जहां इंटरनेशनल मैच हो रहा है, जो भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए बहुत गर्व की बात है, क्योंकि भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जहां इतने सारे मैदान हैं। इंग्लैंड से क्रिकेट की शुरुआत हुई थी, लेकिन उसे बढ़ाने का जिम्मा विश्व गुरु बन रहे भारत ने उठा रखा है। आप जानते हैं कि क्रिकेट में भारत की ताकत क्या है। इंग्लैंड के पास 22 स्टेडियम हैं, लेकिन इंटरनेशनल मैच 7 से 8 स्टेडियम में ही होते हैं। भारत के पास 50 इंटरनेशनल स्टेडियम हैं। इसकी अहमियत रायपुर के दर्शक भी जानते हैं, तभी तो मिनटों में सारे टिकट बिक गए और ब्लैक में भी टिकट नहीं मिले। 5000 एक्स्ट्रा दर्शकों को बैठाने का जुगाड़ करना पड़ा। देखते ही देखते पैंसठ हजार दर्शकों से स्टेडियम खचाखच भर गया, जिनकी मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी ने पार्टी करवा दी, क्योंकि शुरुआती छह ओवर में न्यूजीलैंड के तीन विकेट चटका दिए और मात्र नौ रन बनाने दिए। शमी ने पहले ही ओवर में न्यूजीलैंड के ओपनर को बोल्ड किया और मेडन ओवर के साथ शुरुआत की। दूसरा विकेट लेते हुए शमी को चोट भी लगी, क्योंकि अपनी ही गेंद पर उन्होंने तेज कैच पकड़ा था। लेकिन रायपुर के दर्शक भी उमरान मलिक को मिस कर रहे थे। फिर भी उन्हें मैच के शुरू में ही इतना कुछ देखने को मिला कि मजा आ गया। रोहित टॉस पर भूल गए, न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों को भारतीय गेंदबाजों ने नचाया।